दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज हम देखेंगे मार्गदर्शन के अंतर्गत भारतीय इतिहास के कुछ प्रश्न जिनको दोहराना बहुत ज़रूरी है और ये प्रश्न परीक्षाओं में बार-बार आए हैं, आप इनको एक बार दोहरा लीजिए, इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। पहला प्रश्न है, मराठों का तेवर इस मराठा पेशवा की मृत्यु के बाद शिथिल, शिथिल पड़ गया था। मराठों का तेवर इस मराठा पेशवा की मृत्यु के बाद शिथिल पड़ गया था। नाना फडणवीस, नाना फडणवीस के बाद मराठे थोड़े शांत हो गए थे। अगला प्रश्न है, कबीर ने किस राजवंश के साथ अपना वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? तो आमेर एवं कछवाहों के साथ अकबर ने अपना राजनैतिक वैवाहिक संबंध स्थापित किया था। ये उसके राजनैतिक संबंधों की कड़ी में एक नया उदाहरण था। उसने आमेर और कछवाहे के जो राजपूत थे उनसे वैवाहिक संबंध स्थापित किया था। सैयद बंधुओं के दमन में किस गुट की प्रमुख भूमिका निभाई थी? सैयद बंधुओं के दमन में किस गुट ने प्रमुख भूमिका निभाई थी? तो तुरानी गुट ने सैयद बंधुओं को, जिन्हें किंग मेकर भी कहा जाता था, सैयद बंधुओं के दमन में तुरानी गुट ने सर्वाधिक प्रमुख भूमिका निभाई थी। अगला प्रश्न है कि किसने कहा था भारत को तलवार के बल पे जीता गया है और तलवार के बल पे ही ब्रिटिश कब्जे में रखा जाएगा? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का कथन था कि भारत को तलवार के बल पे जीता गया है और तलवार के बल पर ही ब्रिटिश कब्जे में रखा जाएगा। अगला प्रश्न है, त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र देने के बाद किसे अध्यक्ष बनाया गया था? त्रिपुरी अधिवेशन जो कि उन्नीस सौ उनतालीस में, अ, हुआ था, इसमें सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र देने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, अ, कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था। अगला प्रश्न है, सैंधव सभ्यता में युगल समाधान कहाँ से प्राप्त हुआ है? दो लोगों का जो समाधान है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ये लोथल से प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, मिताक्षरा ग्रंथ के लेखक कौन है? मिताक्षरा के लेखक संत विज्ञान, विज्ञानेश्वर हैं। अवतारवाद का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? तो अवतारवाद का उल्लेख सर्वप्रथम गीता में मिलता है। नागार्जुन, नागार्जुन ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? माध्यमिक संप्रदाय की स्थापना की थी नागार्जुन ने। अगला प्रश्न है कि पाषाण गृहकला का विकास सर्वप्रथम किसके समय में हुआ? पाषाण गृहकला का विकास मौर्य काल में हुआ था। अगला प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृत में चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा संस्कृत में चावल के साक्ष्य लोथल से मिले हैं, जो कि भोगवा नदी के तट पर है। मृच्छकटिक नामक नाटक के रचनाकार कौन हैं? शूद्रक हैं। ये गुप्त काल का नाटक है मृच्छकटिक।
अगला प्रश्न है, श्रवण बेलागोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा की स्थापना किसने किया था? चामुंड राय। चामुंड राय ने श्रवण बेलागोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा की स्थापना की थी। दिल्ली को राजधानी बनाने वाला पहला सुल्तान कौन सा था? इल्तुतमिश। इसने लाहौर से राजधानी, पहले राजधानी लाहौर होती थी, उसको इसने दिल्ली को राजधानी बनाया इल्तुतमिश ने। किसने कहा था कि अभी दिल्ली दूर है? सूफी संत हैं ये निजामुद्दीन औलिया, इन्होंने कहा था कि अभी दिल्ली दूर है। अगला प्रश्न है कि विजयनगर किस नदी के तट पर है? विजयनगर साम्राज्य तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित था। 1946 में लाल किले में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों के मुकदमे की पैरवी के लिए वकीलों के समूह की अध्यक्षता किसने की थी? भूला भाई देसाई ने। भूला भाई देसाई ने आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों के मुकदमे की पैरवी के लिए वकीलों के समूह की अध्यक्षता की थी। इसमें अन्य वकील जो थे वे थे कैलाशनाथ काटजू, तेज बहादुर सप्रू और जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, पश्चिम भारत के पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? पश्चिम भारत के पुनर्जागरण का जनक महादेव गोविंद रानाडे को माना जाता है। अगला प्रश्न है, राज्य हड़प नीति के अंतर्गत शामिल राज्यों का क्रम क्या था? ब्रिटिश शासन में जो राज्य शामिल कर लिए गए थे, सबसे पहले सतारा 1848 में, उसके बाद संभलपुर और जैतपुर अठारह सौ उनचास में, झांसी अठारह सौ तिरपन में और नागपुर को अठारह सौ चौवन में राज्य हड़प नीति के अंतर्गत इन राज्यों को ब्रिटिश शासन में मिला लिया गया था। अगला प्रश्न है, उत्तरी भारत का हिंदू लूथर कौन था? इन उत्तरी भारत का हिंदू लूथर जिसने सबसे पहले धार्मिक सुधार किया था, तो ये थे दयानंद सरस्वती, जिन्हें उत्तरी भारत का हिंदू लूथर भी कहा जाता है। दास्ता या गुलामगिरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ज्योतिबा फूले गुलामगिरी पुस्तक के लेखक हैं। British India, British East India Company के सेवकों के कार्यकारी तथा न्यायिक अधिकार, कार्यकारी तथा न्यायिक अधिकार सर्वप्रथम किसके शासनकाल में अलग किए गए? वारेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के सेवकों के कार्यकारी तथा न्यायिक अधिकार सबसे पहले अलग-अलग किए गए। भारत में तार सेवा किसने प्रारंभ किया? तो तार या टेलीग्राम की शुरुआत डलहौजी के शासनकाल में हुई थी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतीस का शारदा एक्ट क्या है? शारदा एक्ट है विवाह हेतु आयु निर्धारण, लड़के का, लड़के की आयु इसमें 18 वर्ष तथा लड़की की आयु 14 वर्ष निर्धारित की गई थी। अगला प्रश्न है, थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये अड्यार मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय है। अगला प्रश्न है कि सर जॉन शोर की नीति क्या कहलाती है? अहस्तक्षेप की नीति। जॉन शोर की नीति अहस्तक्षेप की नीति कहलाती है।
अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, तिलक की मृत्यु पर किसने कहा था कि मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने तिलक की मृत्यु पर कहा था कि मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया। अगला प्रश्न है, किसने रानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित कराया था? लॉर्ड लिटन ने 1877 में रानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित कराया था। अगला प्रश्न है, 1916 के होम रूल लीग का प्रथम प्रेसिडेंट कौन था? जोसेफ बपिस्टा 1916 के होम रूल लीग के प्रथम प्रेसिडेंट थे। अगला प्रश्न है, किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को बरगंजा की कैथरीन से विवाह में मुंबई को या बम्बई को दहेज में दिया था? पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय के बरगंजा की कैथरीन से विवाह के उपलक्ष्य में दहेज स्वरूप मुंबई को, मुंबई द्वीप को दहेज में दिया था। अगला प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता कौन थे? कुंवर सिंह थे अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह के नेता। किस आंदोलन का नारा था कि भारत भारतीयों के लिए है? इंपॉर्टेंट है। किस आंदोलन का नारा था कि भारत भारतीयों के लिए है? आर्य समाज। आर्य समाज का नारा था कि भारत भारतीयों के लिए है। अगला प्रश्न है, 1930 के दशक में किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? स्वामी सहजानंद ने 1930 के दशक में किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। कृष्णदेव राय के समय में अष्ट दिग्गज कौन थे? अष्ट दिग्गज तेलुगु भाषा के आठ महाविद्वानों को कृष्णदेव राय के दरबार में जो रहते थे उनको अष्ट दिग्गज की संज्ञा दी गई थी। नल दमयंती की कहानी का फारसी में अनुवाद किसने किया था? फैजी। फैजी ने नल दमयंती की कहानी का फारसी में अनुवाद किया था। अगला प्रश्न है, जनता को झरोखा दर्शन की प्रथा किसने समाप्त की थी? औरंगजेब ने जनता को दिए जाने वाले झरोखा दर्शन की प्रथा को समाप्त कर दिया था। अगला प्रश्न है, हिंदुस्तान में मराठा विस्तार हमारी विजय पताका को कृष्णा से अटक तक ले जाएगा, किसने कहा था? बाजीराव प्रथम, जो कि महान सेना नायक था मराठा साम्राज्य का। इसने कहा था कि हिंदुस्तान में मराठा विस्तार हमारी विजय पताका को कृष्णा से अटक तक ले जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस मुगल बादशाह ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना स्थापित करने की आज्ञा दी थी? जहांगीर। जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना स्थापित करने की जो आज्ञा दी थी। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत, स्वतंत्र बंगाल राज्य की राजधानी क्या थी? मुर्शिदाबाद। मुर्शिदाबाद स्वतंत्र बंगाल राज्य की राजधानी थी। अगला प्रश्न है, दादा भाई नौरोजी ने प्रथम बार भारतीय धन की निकासी को अपने किस लेख में प्रकाशित किया था? England debts to India, Bharat पर अंग्रेजों का कर्ज या इंग्लैंड का कर्ज, इस लेख में दादा भाई नौरोजी ने पहली बार भारतीय धन निष्कासन के सिद्धांत को प्रकाशित किया था।
डलहौजी की सबसे भयंकर राजनीतिक भूल क्या थी? अवध का विलय। इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है कि डलहौजी की सबसे भयंकर राजनीतिक भूल क्या थी, तो ये थी अवध का विलय। भारत में डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित की? मछलीपट्टनम में डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। रुहेलखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? खान बहादुर खान। खान बहादुर खां रुहेलखंड यानी जो क्षेत्र अब बरेली का है, वहाँ पे खान बहादुर खां अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था। भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय किसने स्थापित किया था? भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय डी के कर्वे, धुंधुपंत केशव कर्वे, 1906 में बम्बई में इन्होंने भारत का पहला महिला विश्वविद्यालय स्थापित किया था। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, किसने कहा था कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की तरह धूल उड़ाते हैं, अस्तर नहीं उठाते? महात्मा गांधी क्षणिक भूत की तरह धूल उठा धूल उड़ाते हैं, अस्तर नहीं उठाते, भीमराव अंबेडकर का कथन है। गुबारे खातिर, गुबार ए खातिर के लेखक कौन है? अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये जो पुस्तक है गुबारे खातिर, इसके लेखक हैं। तो दोस्तों ये थे भारतीय इतिहास के अधिकतर आधुनिक भारत से संबंधित प्रश्न इसमें थे। तो इन प्रश्नों को आप एक बार दोहरा लीजिएगा, प्रारंभिक परीक्षा के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।